तो फाइनिल दोस्तों आप लोग देखो के हिंदुस्तान कोपर के दवर आपने कोटर वन के जो आकड़े वो पब्लिक्स कर दिये गए हैं तो चलिए फटाफट से देखते हैं हिंदुस्तान कोपर के रेजल्ट कैसे हैं क्या इस श्विरकंद रहाची लगातार तेजी बनती यह टोटल रिवेन्यू आप जिसको बोलोगे तो अपकी बार जो टोटल इंकम हुई है वह तक्रीबन 384 क्रोड 73 लाग की जबकि प्रिवेस क्वाटर में 611 क्रोड की इंकम थी तो प्रिवेस क्वाटर से तो एक बिग फॉल इंकम में बनते नजर आए वही अगर मैं बात क अपकी बार जो क्रोड इंकम को मिलेगें आपकी बार जोơn इंकम प्रिवेस क्रोड के यहां पर आक लोग देखोगा 322 क्रोड के जबकि प्रिवेस क्वाटर में 437 क्रोड के expense थे तो previous quarter से अपकी बार आप लोग देखो कि expenses में गिरावाट है वहीं previous year के same quarter में दोसो 80 क्रोड के expense तो वहाँ से expense में बढ़ोतरी है तो अपकी बार फिर से आप लोग देखो जो revenue उसके expense से जाद है तो इसका मतलब company को profit हुआ है लेकिन कितना profit हुआ चली वो देख लेते भी net profit for the period अगर मैं बात कुरू तो अपकी बार जो profit हमें देखने को मिला है तो यहां पर आप लोग देखो कि जो net profit after tax हमें देखने को मिला है इस quarter के दुराण वह 47 क्रोड का जिया 47 क्रोड 28 लाग का profit है जबकि previous quarter में 132 क्रोड का profit वहीं previous year के same quarter में 57 क्रोड का profit तो quarter on quarter basis पर profit में big decline वहीं previous year के same quarter से compare करें तो वहां से भी आप लोग देखो कि profit में big decline हमें देखने को मिली है तो results आप लोग देखो कि बिल्कुल खराब आते नजर आए हैं जिसका effect आपको next trading session में यानि कल तो market बंद है 16 तारीक को stock के उपर देखने को मिलेगा यह share के अंदर एक big fall बन सकता है जो भी निवे से कि यहां से stock को long term के लिए उठा रहे थी ठीक है जो तेजी देखकर पीछे जो तेजी बनी थी न वह आप लोग देखोगे भी एक breakout के उपर breakout जब हुआ ठीक है वहां से आप लोग देखोगे जैसे ही उसका जो demand बड़ा share का उसी विज़े से stock में तेजी बनी थी EPS की बात करें earning पर share की तो अब की बार रहे उने इंचार्ज पैसे प्रीविज में एक रुपे 37 पैसे वही प्रीविज एरे के सेम क्वाटर में 69 पैसे तो रेजल्ट्स बहुत जादा खराब आए हैं जिसका नेगिटिव एक स्टॉक के उपर हमें